हेलो फ्रेंड, एक फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपका अपना ही यूट्यूब चैनल Major Target पर। तो फ्रेंड, आज हम लोग क्लास टेन के साइंस यानी कि विज्ञान के Question Bank का अगला पार्ट को देखेंगे, यानी कि पार्ट नंबर सोलह को देखेंगे, ठीक है। इसमें भी हम लोग काफ़ी महत्वपूर्ण तीस मोस्ट इंपोर्टेंट ऑब्जर्विव क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। ये सभी प्रश्न जो है ना दोस्तों आपका एन सी ई आर टी के न्यू पैटर्न पर आधारित है, यानी कि जिस पैटर्न में आपका 2023 के एग्जाम में पूछे जाएँगे वही पैटर्न के अकॉर्डिंग इसमें हम लोग सभी प्रश्न को सेलेक्ट किए हुए हैं, ठीक है। खास करके इस वीडियो में भी हम लोग 2011 से 2022 तक पूछे गए सभी प्रश्न को आज की इस वीडियो में देखेंगे, ठीक है, जो आपके बोर्ड एग्जाम में 100% पूछे जाएँगे, ठीक है। तो फ्रेंड, अगर आप भी इस बार मैट्रिक के बोर्ड एग्जाम दे रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, क्लास आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो फ्रेंड, फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से आप फटाफट से चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे जो है ना धमाकेदार क्लास होते रहता है, ठीक है। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से आप फटाफट से आप मेरा व्हाट्सएप नंबर को नोट कीजिए। मेरा व्हाट्सएप नंबर है सिक्स टू जीरो सिक्स है zero seven six five six nine. इस नंबर को सेव कीजिए। आप बोलिए कि सर हमें व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम जो है ना आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे, ठीक है। और दोस्तों ये क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्लास को बिल्कुल शुरू से लेकर आखिरी तक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे आज के पहले नंबर प्रश्न से। उससे पहले जो भी विद्यार्थी अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे आज का फर्स्ट नंबर आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आपको बताना है कि निम्नलिखित में किस तत्व में संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या सबसे अधिक है। देख सकते हैं गत वर्ष में जो है ना 2022 का दूसरा सेटिंग यानी कि पिछले वर्ष ही आया हुआ है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया है सिलिकॉन का या फिर एल्यूमिनियम का या फिर फास्फोरस का या फिर आपका सोडियम का। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए ये जो सोडियम, ये जो आपका फास्फोरस होते हैं ना, ये क्या होते हैं, इसमें संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या सबसे अधिक है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों जो सोडियम होते हैं ना इसको हम लोग क्या करते हैं, किरोसिन तेल में डुबो कर रखते हैं। और दोस्तों एल्यूमिनियम का मुख्य अयस्क क्या होते हैं, बॉक्साइड होते हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे दूसरा नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं इस तरह के प्रश्न, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि आधुनिक आवर्त सारणी में कौन सा आवर्त अभी तक अधूरा है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया तीसरा आवर्त या फिर प्रथम आवर्त या फिर आपका छठवां आवर्त या फिर सातवां आवर्त। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए आधुनिक आवर्त सारणी में कौन सा आवर्त अभी तक अधूरा है। तो ये सातवां आवर्त जो है ना दोस्तों अभी तक अधूरा है, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे आपको जो है ना एक एक पर्सन लाइव प्रूफ के साथ बता रहे हैं कि कौन क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है और कितना बार पूछा जा चुका है। तो देख सकते हैं उन्नीस का जो है ना कंपार्टमेंटल एग्जाम में ये प्रश्न पूछा जा चुका है। चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे तीसरा नंबर प्रश्न क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि आधुनिक आवर्त सारणी की क्षैतिज कतारें निम्नलिखित में से क्या कहलाते हैं। काफी महत्वपूर्ण है। तो देख सकते हैं यहाँ पे 20 का जो है ना फर्स्ट सीटिंग एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया है आवर्त या फिर समूह या फिर कोश, और ऑप्शन डी में आपका दिया गया है इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो फ्रेंड आधुनिक आवर्त सारणी में जो क्षैतिज कतारें होती ना कुछ इस प्रकार, इस प्रकार लाइन को हम लोग क्या कहेंगे, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, आवर्त कहते हैं, ठीक है। और दोस्तों जो आधुनिक आवर्त सारणी में जो ऊर्ध्वाधर कतार होती है ना कुछ इस प्रकार, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, वर्ग कहते हैं, ठीक है। और दोस्तों ये जो आधुनिक आवर्त सारणी होते हैं, जो क्षैतिज कतार होते हैं ना, इसको हम लोग क्या कहेंगे, आवर्त कहेंगे। और दोस्तों आधुनिक आवर्त सारणी में आवर्तों की संख्या कितनी होती है, सात होती है। और दोस्तों आधुनिक आवर्त सारणी में जो ऊर्ध्वाधर कतार होती है ना, ये लाइनें जो आपका परपेंडिकुलर वाला ये लाइन है, इसमें इसकी संख्या कितनी होती है, अठारह वर्ग होते हैं, यानी कि अठारह समूह होते हैं। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। और दोस्तों इस तरह के प्रश्न जो है आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि मेंडलीफ के आवर्त नियम में तत्वों का वर्गीकरण आधार क्या है। तो देख सकते हैं यहाँ पे इक्कीस का जो है ना फर्स्ट सीटिंग एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया परमाणु त्रिज्या या फिर परमाणु घनत्व या फिर परमाणु संख्या, और ऑप्शन डी में आपका दिया गया है परमाणु द्रव्यमान, ठीक है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए जो मेंडलीफ का जो आवर्त नियम है ना, उसमें तत्वों का जो वर्गीकरण का आधार है वो क्या है, परमाणु द्रव्यमान है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पांच नंबर प्रश्न जो कि आपकी बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि निम्नलिखित में कौन अक्रिय गैस है। तो देख सकते हैं ये भी प्रश्न जो है इक्कीस का दूसरा सीटिंग में पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया है कार्बन या फिर हीलियम या फिर चांदी, और ऑप्शन डी में आपका दिया गया है हाइड्रोजन, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे जो अक्रिय गैस है ना हीलियम है। और दोस्तों ये जो हीलियम गैस होते हैं गुब्बारों में हीलियम गैस भरी जाती है। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। तो देख सकते हैं ये भी प्रश्न जो है ना गत वर्ष में बाईस का जो है ना फर्स्ट सीटिंग एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि ओजोन का आणविक सूत्र क्या होते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो ऑप्शन ए में आपका दिया गया है ए फोर, ओ फोर या फिर ओ थ्री या फिर ओ टू, और ऑप्शन डी में आपका दिया गया है ओ फाइव। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए ओजोन का जो आणविक सूत्र होते हैं ना क्या होते हैं, ओ थ्री होते हैं, यानी कि ऑक्सीजन के तीन अणु से मिलकर बना होता है ओजोन। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड यहाँ पे क्लास को बिल्कुल शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर कीजिएगा। देखिए यहाँ पे प्रश्न एक रहा है कि आपको बताना है कि निम्नलिखित में कौन सा तत्व जो है ना आसानी से इलेक्ट्रॉन को त्याग कर नहीं कर सकता है। तो देख सकते हैं ये भी प्रश्न जो है ना पिछले वर्ष ही पूछा जा चुका है, दो हज़ार बाईस का दूसरा सेटिंग में आया हुआ था। तो यहाँ पे देख सकते हैं सोडियम या फिर फ्लोरीन या फिर मैग्नीशियम और ऑप्शन डी में आपका दिया गया है यहाँ पे लोहा, यानी कि जिसको हम लोग क्या कहते हैं आयरन कहते हैं। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए ये जो फ्लोरीन होते हैं ना इसको आसानी से इलेक्ट्रॉन को त्याग नहीं कर सकते। इनके अलावा सोडियम, मैग्नीशियम, ये आपका आयरन, ये तीनों जो ऐसे एलिमेंट होते हैं जो आसानी से इलेक्ट्रॉन को त्याग कर सकते हैं। लेकिन ये जो फ्लोरीन होते हैं जिसको हम लोग एफ के द्वारा दिखाते हैं, ये आसानी से इलेक्ट्रॉन नहीं त्याग कर सकते हैं। इसीलिए यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि आधुनिक आवर्त नियम के अनुसार तत्वों का गुणधर्म क्या होते हैं। तो देख सकते हैं ये भी प्रश्न जो है अठारह का फर्स्ट सेटिंग में पूछा जा चुका है, बीस का फर्स्ट सेटिंग में पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया परमाणु द्रव्यमान का आवर्त फलन या फिर परमाणु संख्या का आवर्त फलन या फिर परमाणु संख्या परमाणु साइज का आवर्त फलन या फिर परमाणु आयतन का आवर्त फलन। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए जो आधुनिक आवर्त नियम होते हैं इसके अनुसार तत्वों का जो गुणधर्म होते हैं वो क्या होते हैं दोस्तों, वही आपको बताना है। तो यहाँ पे देखिएगा इसका बी में आपका दिया गया परमाणु संख्या का आवर्त फलन होते हैं, ठीक है, इसीलिए यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि आधुनिक आवर्त सारणी में बाएं से दाएं जाने पर परमाणु साइज क्या होता है वही आपको बताना है। तो देख सकते हैं ये भी प्रश्न जो है अठारह का दूसरा सेटिंग में पूछा जा चुका है। तो फ्रेंड आधुनिक आवर्त सारणी में बाएं से दाएं जाने पर परमाणु साइज क्या होते हैं, घटता है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि लोहे की परमाणु संख्या होती है। तो देख सकते हैं यहाँ पे 22 का जो है ना दोस्तों 12 का यहाँ पे एग्जाम में पूछा जा चुका है और इनके साथ साथ 21 का एनुअल का दूसरा सेटिंग में पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि लोहे की परमाणु संख्या कितनी होती है, 26 होती है। ये प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है, इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि आधुनिक आवर्त सारणी में वर्गों की संख्या, जिसको हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, ऊर्ध्वाधर स्तंभ या फिर समूह की संख्या के नाम से भी जानते हैं, होती है। यानी कि आधुनिक आवर्त सारणी में वर्गों की संख्या कितनी होती है, तो 18 वर्ग होते हैं, हम आपको बार बार बताते हैं। और दोस्तों ये भी प्रश्न जो ना देख सकते हैं गत वर्ष में दो बार पूछा जा चुका है। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे बारह नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में गत वर्ष में प्रत्येक वर्ष आते ही ये प्रश्न, तो इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। तो फ्रेंड आपको बताना है कि ओजोन के एक अणु में ऑक्सीजन के परमाणु की संख्या कितनी होती हुई आपको बताना है। तो देख सकते हैं ग्यारह का कंपार्टमेंटल, बारह का एग्जाम में, फिर इक्कीस का दूसरा सीटिंग, बाईस का दूसरा सीटिंग में पूछा जा चुका है। यानी कि ये प्रश्न लगातार पूछते हुए जा रहे हैं तो 2023 के एग्जाम में सौ प्रतिशत पूछे ही जाएंगे। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए ओजोन के एक अणु में ऑक्सीजन के परमाणु की संख्या कितनी होती है, वही आपको बताना है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया पाँच या फिर दो या फिर तीन और ऑप्शन डी में आपका दिया गया चार। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको पता होना चाहिए ओजोन का अणुसूत्र क्या होती है, ओ थ्री होते हैं। तो यहाँ पे ऑक्सीजन के परमाणु की संख्या कितनी हो जाएगी दोस्तों, तीन हो जाएगी, जो कि यहाँ पे सी ऑप्शन में दिया गया है, इसीलिए यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि गत वर्ष में देख सकते हैं ग्यारह का कंपार्टमेंटल में पूछा जा चुका है और यही प्रश्न जो है ना बाईस का दूसरा सीटिंग में भी पूछा जा चुका जा चुका है। यहाँ पे आपको बताना है कि आवर्त सारणी में कितने आवर्त यानी कि क्षैतिज पंक्तियां होते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया एक या फिर छः या फिर सात और ऑप्शन डी में आपका दिया गया चार। तो फ्रेंड आवर्त सारणी में कितने आवर्त होते हैं, तो सात आवर्त होते हैं, इसको हम लोग क्षैतिज पंक्तियां भी कहते हैं। यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे चौदह नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि हीलियम कैसा तत्व है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ग्यारह का एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो फ्रेंड ये जो हीलियम है ना यह एक प्रकार का अक्रिय तत्व होते हैं, इसीलिए यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये भी प्रश्न जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको बताना है कि आवर्त सारणी में कितने आवर्त है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ग्यारह का एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया है सात या फिर नौ और ऑप्शन सी में आपका दिया गया आठ या फिर आपका बारह, ठीक है। तो फ्रेंड ये प्रश्न हम आपको काफ़ी और पढ़ाते हैं। तो आवर्त सारणी में कितने आवर्त होते हैं, तो सात आवर्त होते हैं, इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपको बताना है कि अष्टक का नियम निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया है। काफी महत्वपूर्ण है, सत्रह का कंपार्टमेंटल में और अठारह का फर्स्ट सीटिंग में पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया लोथर मेहर के द्वारा या फिर मेंडलीफ के द्वारा या फिर डोबेराइनर के द्वारा या फिर न्यूलैंड्स के द्वारा, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो अष्टक नियम है ना किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया है, तो न्यूलैंड्स के द्वारा प्रस्तुत किया गया है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न क्या कराएगी। यहाँ पे आपको बताना है कि प्रो, प्रोपेन का आणविक सूत्र सी थ्री एच एट है, इसमें क्या होते हैं दोस्तों ये आपको बताना। अठारह का दूसरा सीटिंग में पूछा जा चुका है। तो फ्रेंड ये जो प्रोपेन होते हैं ना इसका जो आणविक सूत्र होते हैं क्या होते हैं, सी थ्री एच एट होते हैं, ठीक है। और इसमें जो कितने सहसंयोजक आबंध होते हैं वही आपको बताना है। तो दस सहसंयोजक आबंध होते हैं, इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न, ये आपको बताना है कि इथाइन में कार्बन कार्बन परमाणु के बीच कितने सहसंयोजक आबंध होते हैं, यानी कि बंधन होते हैं। देख सकते हैं ये भी प्रश्न जो ना बारह का सॉरी दो हज़ार बाईस का दूसरा सीटिंग में पूछा जा चुका है।
तो फ्रेंड आपको बता देते इथाइन में कार्बन कार्बन परमाणु के बीच जो सह संयोजक बंधन होते हैं ना, कितने होते हैं, वही आपको बताना है तो तीन होते हैं, इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना, इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है, तो देख सकते हैं ये भी प्रश्न जो ना 2022 का दूसरा सीटिंग में पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि घरेलू गैस जिसको हम लोग क्या कहते हैं एलपीजी कहते हैं, का प्रमुख अवयव कौन है। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया मीथेन या फिर ब्यूटेन या फिर इथेन या फिर आपका प्रोपेन, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो घरेलू गैस होते हैं एलपीजी का जो प्रमुख अवयव है ना दोस्तों कौन है, तो ब्यूटेन है। और दोस्तों आपको ये भी पता होना चाहिए जो एलपीजी गैस होते हैं ना, इसका फुल फॉर्म क्या होता है एलपीजी का, तो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस होते हैं जो हमें आसानी से प्राप्त हो जाती है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपकी बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि इसका परिवहन काफी ईजी होता है, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे प्रश्न एक रहा है कि कार्बन की परमाणु संख्या कितनी होती है, तो देख सकते हैं ये भी प्रश्न जो है ना बीस का फर्स्ट सीटिंग एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया दो या फिर पांच या फिर छह, और ऑप्शन डी में आपका दिया गया आठ, ठीक है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए जो कार्बन की जो परमाणु संख्या होती है ना कितनी होती है, छह होती है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलती है जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। आप कोशिश कीजिएगा एक एक क्वेश्चन का आंसर जो है ना कमेंट सेक्शन में जाके जरूर बताइएगा, इससे हमको ये पता चलेगा कि आपका तैयारी जो है ना काफी अच्छी तरीके से चल रही है। तो यहाँ पे देखिएगा प्रश्न एक रहा है कि सी सिक्सटी फ्लोरीन की आकृति निम्नलिखित में किसके जैसी होती है, तो देख सकते हैं ऑप्शन ए में आपका दिया गया नाशपाती के थ्रू या फिर मतलब जैसी, और ऑप्शन बी में आपका दिया फुटबॉल की जैसी या फिर डमरू की जैसी या फिर चतुष्फलकीय। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए ये जो सी साठ होते हैं ना, फ्लोरीन की जो आकृति होती है ना किसकी जैसी होती है, फुटबॉल की जैसी होती है। इसको भी अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा क्योंकि ये गत वर्ष में 2022 का दूसरा सेटिंग यानी कि पिछले वर्ष ही आया हुआ है। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे बाईस नंबर प्रश्न जो कि आपके गत वर्ष में देख सकते हैं। यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा कोशिश कीजिएगा एक एक क्वेश्चन का आंसर जो है ना आप कमेंट सेक्शन में जाके जरूर बताइएगा, इससे हमको ये पता चलेगा कि आपका तैयारी जो है ना काफी अच्छी तरीके से चल रही है। और दोस्तों ये क्लास आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे हम लोग जो है ना साइंस का काफी सारे Question Bank करा चुके हैं, जिनमें एक Question Bank का सोलहवां पार्ट है, ठीक है। इसी तरह हम लोग क्लास टेन के सभी सब्जेक्ट का यहाँ पे Question Bank पढ़ा चुके हैं, ठीक है। तो आप प्लेलिस्ट में जाके जरूर पढ़िएगा। उसके बाद यहाँ पे जो धमाकेदार क्लास होगी ना, काफी धमाकेदार क्लास स्टार्ट होने वाला है हमारे चैनल पे। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि आयोडीन की आयोडीन को जो है ना निम्नलिखित में से किस द्रव को घोलने से टिंचर आयोडीन बनता है, काफी महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया गया है क्लोरोफॉर्म में या फिर ईथर में या फिर कार्बन टेट्राक्लोराइड में या फिर एथिल अल्कोहल में। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए आयोडीन को जो है ना एथिल अल्कोहल के द्रव में घोलने से टिंचर आयोडीन प्राप्त होता है, यानी कि बनता है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलती है, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। तेईस नंबर प्रश्न को देखिएगा, जो कि गत वर्ष में जो है ना तेईस का सॉरी बाईस का यहाँ पे दूसरा सीटिंग में पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि निम्नांकित में से किस धातु को किरोसिन में डुबोकर रखते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दिया पारा को, या फिर सोडियम को, या फिर तांबा को, या फिर सोना को। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए जो सोडियम एलिमेंट होते हैं ना, इसको हम लोग क्या करते हैं, किरोसिन तेल में डुबो कर रखते हैं, क्योंकि ये ऑक्सीजन के संपर्क में आने से इसमें ऑटोमेटिकली आग पकड़ लेती है। इसीलिए यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों जो शुद्ध सोना होते हैं ना कितने कैरेट के होते हैं, चौबीस कैरेट के होते हैं, इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। और दोस्तों ये जो पारा होते हैं ना एक प्रकार का अधातु होते हैं, इसको हम लोग कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में देखते हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराएगी। यहाँ पे आपको बताना है कि निम्नांकित में से कौन सी अधातु विद्युत का सुचालक होते हैं। तो देख सकते हैं ये भी प्रश्न जो है आपका बाईस का दूसरा सीटिंग में पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका देख ग्रेफाइट या फिर सल्फर या फिर नाइट्रोजन या फिर क्लोरीन। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए ये जो ग्रेफाइट होते हैं एक प्रकार का क्या होते हैं, एलिमेंट होते हैं, मतलब अधातु होते हैं, नॉन मेटल होते हैं। ये क्या होते हैं, इलेक्ट्रिक करंट का गुड कंडक्टर होते हैं ग्रेफाइट। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों आपके एग्जाम में एक प्रश्न ये पूछे आते हैं कि वायुमंडल में नाइट्रोजन गैस कितना प्रतिशत पाई जाती है, तो अठहत्तर प्रतिशत जो है ना नाइट्रोजन गैस पाई जाती है वायुमंडल में। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि एल्यूमिनियम पर मोटी ऑक्साइड की परत बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे उन्नीस का जो है ना फर्स्ट सीटिंग में पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया एथोडीकरण या फिर कैथोडीकरण या फिर दोनों, और ऑप्शन डी में आपका दिया गया इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए एल्यूमिनियम पर मोटी ऑक्साइड की परत बनाने की प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, एथोडीकरण कहते हैं। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा, आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपको बताना है कि बॉक्साइट जो है ना सॉरी बॉक्साइट जो है ना निम्नलिखित में से किस धातु का मुख्य अयस्क होते हैं। तो देख सकते हैं अठारह का फर्स्ट सीटिंग में पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया लोहा का या फिर कैल्शियम का या फिर सोडियम का, और ऑप्शन डी में आपका दिया गया है एल्यूमिनियम का, ठीक है। तो फ्रेंड ये जो बॉक्साइट होते हैं ना एल्यूमिनियम धातु का सॉरी मुख्य अयस्क होते हैं, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आपको बताना है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या होते हैं। तो देख सकते हैं बाईस का जो है ना दूसरा सीरीज में पूछा जा चुका है, ठीक है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों पोप के नाम से जानते हैं, ठीक है। और दोस्तों ये जो पोप होते हैं इसका जो केमिकल नेम होते हैं ना क्या होते हैं, कैल्शियम सल्फेट अर्धहाइड्रेट होते हैं, कैल्शियम सल्फेट अर्धहाइड्रेट। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। और दोस्तों ये जो प्लास्टर ऑफ पेरिस होते हैं ना इसका रासायनिक सूत्र क्या होते हैं, C A S O four half S two होते हैं, इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों ये प्लास्टर ऑफ पेरिस कैसे बनता है, तो जिप्सम को गर्म करने पर प्लास्टर ऑफ पेरिस का निर्माण होते हैं।
चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आपको बताना है कि दही में कौन सा अम्ल पाया जाता है। तो देख सकते हैं यहाँ पे 22 का दूसरा सीटिंग में पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया टार्टरिक अम्ल या फिर फॉर्मिक अम्ल या फिर लैक्टिक अम्ल और ऑप्शन डी में आपका दिया गया एसिटिक अम्ल, ठीक है। तो फ्रेंड आपको बता देते हैं जो दही होते हैं ना इसमें कौन सा अम्ल पाए जाते हैं, लैक्टिक अम्ल पाए जाते हैं, जिसको हम लोग लैक्टोबैसिलस अम्ल के नाम से भी जानते हैं। इसीलिए यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों इमली में कौन सा अम्ल पाए जाते हैं, टार्टरिक अम्ल पाए जाते हैं। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि लौंग तेल किस प्रकार का सूचक है, काफी महत्वपूर्ण है। ये भी प्रश्न जो है ना 2022 का दूसरा सीटिंग में पूछा जा चुका है। तो फ्रेंड ये जो लौंग का तेल होते हैं ना यह एक प्रकार का गंधीय सूचक के उदाहरण होते हैं जो कि यहाँ पे सी ऑप्शन में दिया गया है, इसीलिए यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तीस नंबर प्रश्न जो कि आपकी बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि शल्य चिकित्सा में टूटी हड्डियों को जोड़ने के लिए प्रयुक्त होने वाले रासायनिक पदार्थ कौन सा है। तो देख सकते हैं ये भी प्रश्न जो है ना बाईस का दूसरा सीटिंग में पूछा जा चुका है। शल्य चिकित्सा का अर्थ होता है ऑपरेशन। तो ऑपरेशन में टूटी हड्डियों को जोड़ने के लिए प्रयुक्त होने वाला जो केमिकल सब्सटेंसेस जो मैटर होते हैं ना, जो पदार्थ होते हैं वो कौन सा पदार्थ होते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस होते हैं। यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों ये प्लास्टर ऑफ पेरिस ज्यादातर कहाँ पे पाए जाते हैं, पेरिस में पाए जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही राइट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे हम जो है ना फाइनली क्लास टेन के साइंस यानी कि विज्ञान का Question Bank का यहाँ पे पार्ट नंबर सोलह को अच्छी तरीके से पढ़ चुके हैं। तो आप हमें जल्दी से फटाफट से कमेंट करके बताइएगा यहाँ पे एक से लेकर सोलह तक जो Question Bank पढ़ाए ना तो आप लोग कितना Question Bank पढ़े, ठीक है। इसका जवाब आप हमें कमेंट सेक्शन में जाके ईमानदारी से बता दीजिएगा, क्योंकि Question Bank के माध्यम से जितने भी हम पे तैयारी कराते हैं ना तो अगर आप पूरी तरह पूरी तरीके से तैयारी कर लेते हैं तो आपकी एग्जाम में जो है ना बहुत सारे प्रश्न जो है ना प्रीवियस ईयर Question Bank से सत्तर से अस्सी परसेंट क्वेश्चन कहाँ से आते हैं, प्रीवियस ईयर Question Bank से ही आते हैं, ठीक है। और भी यहाँ पे कुछ Question Bank आएंगे साइंस का और, और भी सब्जेक्ट का आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी विद्यार्थी नए हैं, क्लास का टाइम पता नहीं है तो क्लास का टाइम को नोट कर लीजिए दोस्तों। यहाँ पे मॉर्निंग में भी क्लास होगी, यानी कि कल सुबह छः बजे क्लास होगी जो धमाकेदार क्लास होगी, ठीक है। और इनके साथ साथ यहाँ पे दोपहर में एक बजे तो क्लास होती ही होती है, और दोस्तों यहाँ पे आपका शाम छः बजे क्लास होती है और यहाँ पे नौ बजे रात में भी क्लास होती है। तो ये सभी क्लास को आपको जो है ना बारी बारी से करते हुए जाना है, ठीक है। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किए तो प्लीज़ दोस्तों आप जल्दी से फटाफट से वीडियो को ही लाइक कर दीजिए, ठीक है। और दोस्तों चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन आएगा इसे प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे जो है ना धमाकेदार क्लास होते रहता है, ठीक है। तो फिर मिलते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्लास में। जब तक आप अपना पढ़ाई करते रहिए, सेल्फ स्टडी में ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दीजिए, ठीक है, क्योंकि समय बहुत ही कम है, ठीक है। तो फ्रेंड फिर मिलते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए इतना ही, thank you, Vande Mataram.